Hello friends, welcome to my channel. Guys, आज की क्लास में हम करने वाले हैं ऐसे वर्ड्स जिनके बिना इंग्लिश बोलना बिल्कुल ही इम्पॉसिबल है, ठीक है। जैसे हर, इसकी, उसका, मेरा, जो कि हम डेली लाइफ में यूज़ करते हैं ये वाले वर्ड्स अपनी लाइफ में। तो चलिए, जब हम इंग्लिश बोलेंगे तो इनका यूज़ कैसे करेंगे देखते हैं। Let's start. First one है माय। माय मीन्स मेरा या मेरी, ठीक है। जैसे यह मेरा पेन है, दिस इज़ माय पेन, ठीक है। अगर कोई चीज़ आपकी है तो आप उसको कैसे बताएंगे कि ये चीज़ आपकी है, means my, this is my pen, my chair, my table, इस तरह से, ठीक है। एक और एग्जाम्पल देखते हैं, मेरा नाम अमन है, माय नेम इज़ अमन, ठीक है। इस तरह से हम इसका यूज़ करेंगे, माय मीन्स मेरा। नेक्स्ट है मी। मी का यूज़ हम करेंगे मुझे, ठीक है। उसने मुझे पैसे दिए, he gave me money, he gave me money, मुझे। नेक्स्ट है योर। योर मीन्स तुम्हारा या आपका। जैसे ये घर तुम्हारा है, दिस इज़ योर हाउस, ठीक है। इसको हम कैसे प्रोनाउंस करेंगे, your. This is your house means तुम्हारा या आपका। एक और एग्जाम्पल देखते हैं, आपका फ़ोन नंबर क्या है, what is your phone number, what is your phone number. Next है आर, ठीक है, आवर, इसको बोलेंगे आवर मीन्स हमारा, ठीक है। जब एक से ज़्यादा जने होते हैं तो हम बोलेंगे हमारा। हमारा घर दिल्ली में है, our house is in Delhi, ठीक है। आर मीन्स हमारा, our house is in Delhi. एक और एग्जाम्पल देखते हैं, वह हमारा स्कूल है। अगर हम किसी को बताना चाहते हैं कि वो स्कूल हमारा है, दैट इज़ आवर स्कूल, ठीक है, that is our school. Next है हिज। हिज का मीनिंग है उसका या उसकी, लेकिन ये यूज़ किया जाता है मेल्स के लिए, जो पुरुष होते हैं उनके लिए हम इसकी जगह पे यूज़ करते हैं his. This is his phone, ठीक है, यह उसका फ़ोन है, मीन्स हिज हमने लगाया, इट मीन्स ये किसी जेंट्स का फ़ोन है, किसी बॉय का फ़ोन है, ठीक है। This is his phone, his means उसका। नेक्स्ट है उसका घर बहुत बड़ा है, his house was very big, उसका घर बहुत बड़ा था, his house was very big. Next है हर। हर मीन्स उसका या उसकी, लेकिन इसमें हम फीमेल के लिए यूज़ करते हैं हर, किसी गर्ल के लिए या स्त्री के लिए। जैसे दिस इज़ हर बुक, यह किताब उसकी है। अब उसकी कौन है, उसकी मीन्स किसी गर्ल की है। गर्ल के लिए हम हर का यूज़ करेंगे और बॉयज़ के लिए हिम का।
नेक्स्ट है उसकी बहन सुंदर है, हर सिस्टर, उसकी बहन, her sister is beautiful. Next है there, there means उनका, मतलब किसी को बिलोंग करना, देयर उनका है, किसी चीज़ का रिलेशन बताना। यह उनकी दुकान है, दिस इज़ देयर शॉप, ठीक है। देयर मीन्स उनकी है, उनकी के लिए हम देयर का यूज़ करेंगे। नेक्स्ट है उनका घर बहुत दूर है, their house is too far, their house is too far, their means उनका। अस, अस मीन्स हमें, ठीक है, एक से ज़्यादा जनों के लिए हमें। उसने हमें पाँच सौ रुपये दिए, he gave us five hundred rupees, ठीक है। हमें मीन्स अस, एक से ज़्यादा जनों के लिए जब हम यूज़ करें मीन्स हमें। He gave us five hundred rupees. Next है माइन। माइन का यूज़ हम कहाँ करेंगे, इसका मीनिंग होता है मेरा या मेरी, माई के जैसे ही। लेकिन इसका मैं एग्जांपल दे रही हूँ आपको, जैसे यह मेरी किताब है, दिस इज़ माई बुक, ये हम पहले कर चुके हैं माई, ठीक है। लेकिन माइन हम करेंगे कि यह किताब मेरी है। अगर हम नाउन को पहले रखेंगे तो बोलेंगे this book is mine, this bag is mine, ठीक है, इस तरह से दिस बुक इज़ माइन, यहाँ पे हम माइन का यूज़ करेंगे। बोलने में दोनों में सेंटेंस में बहुत फ़र्क है। यह किताब, यह मेरी किताब है और यह किताब मेरी है, तो अगर हम इस तरह से बोलना चाहते हैं तो हम माइन का यूज़ करेंगे। सो गाइज आई होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा और समझ भी आया होगा। तो please guys, if you like the video please subscribe my channel.